किसी एक की गलती नहीं, गलत तो पूरा जमाना है, खुदा नाराज है हमसे, कोरोना तो सिर्फ एक बहाना है। Welcome to Gyan Deep school. Dear student, आज जो ये थॉट है ये कोरोना वायरस के ऊपर ही है, क्योंकि हम लोग जान रहे हैं कि अभी कोरोना वायरस बहुत तेज़ी से फैल रही है और इसको रोकने का अभी तक कोई दवाई, कोई इलाज नहीं मिला है। तो आप लोग घर में ही रहें, ठीक से रहें और सोशल डिस्टेंस मेंटेन करें। So let's start class seven subject science part two, nutrition in plants photosynthesis. आइए अब देखते हैं प्लांट में पोषण विधि और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया किस तरह से होती है। Plant as discussed above are autotrophs, they prepare their own food. यानी हम जानते हैं कि प्लांट जो है ये ऑटोट्रॉफ्स हैं, यानी ये अपना भोजन खुद बना सकते हैं और ये खुद बनाते हैं, ये डिपेंडेंट नहीं है। हम लोग डिपेंडेंट हैं प्लांट पर, एनिमल्स पर। प्लांट पे कैसे हैं तो हम लोग चावल दाल जो भी खाते हैं ये प्लांट से आता है। मिल्क, एग, उसके बाद मीट, चिकन, ये सब जो है एनिमल से प्राप्त होता है, घी, बटर एटसेट्रा। तो हम लोग डिपेंडेंट हैं, but plant is no dependent for any other things. Plant जो है अपना भोजन खुद बना सकता है और ये खुद बनाते हैं सनलाइट के द्वारा। आइए देखते हैं, लेट्स अस फाइंड आउट। अब देखते हैं इसको कैसे, किस तरह से हम लोग समझते हैं कि ये अपना भोजन किस प्रकार बना रहे हैं। Where is the food prepared in the plant body? पूछा जा रहा है कि कहाँ पर ये अपना भोजन बनाते हैं, प्लांट के किस बॉडी में, किस पार्ट में। दूसरा है what are the raw materials which the plant use to prepare their food, यानी ये कौन सा रॉ मटेरियल का यूज करके अपना भोजन तैयार करते हैं। तीसरा what is the chemical nature of the food that is produce, यानी इसका केमिकल नेचर कैसा है और ये फूड किस तरह से प्रोड्यूस करते हैं। चलिए आइए देखते हैं, सबको एक एक करके देखते हैं। Food is prepare और synthesized only by those plants which is green in colour. देखते होंगे जो प्लांट अपना भोजन खुद बनाते हैं वो बहुत ही ग्रीन होते हैं। उसका जो देखते हैं पौधा, उसका लीव्स सबको देखते होंगे बहुत ही हरा भरा रहता है।
क्यों हरा भरा रहता है? तो उसमें क्लोरोफिल जो पाया जाता है उसके कारण पत्ती हरा दिखता है। चलिए आगे देखेंगे इसको और। You must remember that the majority of plants are green due to the presence of green pigment called chlorophyll. यानी उसमें जो उसका रहने का कारण जो है, उसमें हरापन रहने का कारण है कि उसमें ग्रीन पिगमेंट पाया जाता है, जिसको कि हम लोग क्लोरोफिल के नाम से जानते हैं। Chlorophyll is present in the leaves and also in the young green stems. यानी ये जो एक अच्छे पौधे होते हैं, जो कि ग्रीन पौधे होते हैं, उसी के तना में, तना के बाद जो शुरू होती है उस सब पत्तियों में पाया जाता है। तो पत्ती जो हरे दिखते हैं वो क्लोरोफिल पिगमेंट के कारण, याद रखेंगे ये। और सभी पत्ती हरा नहीं दिखता है, जो पत्तियां हरा यानी जो लीव्स हरा नहीं दिखता है उसमें क्लोरोफिल नहीं पाया जाता, याद रखेंगे। The process by which green plants prepare their own food is called photosynthesis. यानी जिस प्रोसेस के द्वारा ग्रीन प्लांट अपना भोजन तैयार करते हैं उसको Photosynthesis यानी प्रकाश संश्लेषण कहते हैं। Photosynthesis ये दो वर्ड से बना है, एक फोटोज और दूसरा सिंथेसिस। फोटो का मतलब होता है लाइट और सिंथेसिस का मतलब है टू पुट कंबाइन, यानी एक दूसरे से ये मिलके Photosynthesis मिलके प्रकाश संश्लेषण की विधि द्वारा भोजन तैयार करते हैं। During this process, plant absorb the sun's energy through their leaves and convert it into food energy. यानी जो प्रकाश संश्लेषण को वो अपने अंदर जो एनर्जी को उसको कन्वर्ट करता है, उससे जो प्राप्त होता है उसको अपने अंदर एब्जॉर्ब करके उसको कन्वर्ट करता है, फिर उससे जो एनर्जी प्राप्त होता है उससे वो भोजन बनाता है, उससे वो खाना प्राप्त करता है। Using raw materials from the atmosphere and soil, और वो उससे जो खाद्य पदार्थ यानी कच्चा पदार्थ जो होता है रॉ मटेरियल्स, वो एटमॉस्फेयर यानी वातावरण से और सॉइल से प्राप्त करता है रॉ मटेरियल्स। आइए देखते हैं, ये फोटो देख रहे होंगे, ये Photosynthesis के विधि द्वारा देखिए सनलाइट यहाँ से यहाँ जरा पत्तियों पे पड़ रहा है और ये कार्बन डाइऑक्साइड को एब्जॉर्ब कर रहा है। यहाँ वाटर तो देखते होंगे कि ये पेड़ पौधे में मिलता है या ये ज़मीन के अंदर से वाटर को ढूंढते निकालते हैं, और ये जो होते हैं यहाँ से ये सब विधि द्वारा उसके बाद ऑक्सीजन को यहाँ से रिलीज करते हैं, शुगर को रिलीज करते हैं, यानी जो खाद्य पदार्थ होते हैं इससे जो मिलता है उसको रिलीज करते हैं फल फ्रूट के माध्यम से आप देखते होंगे। अब इसी फोटो के द्वारा हम लोग Photosynthesis विधि को समझ सकते हैं। सबसे पहले सनलाइट का प्रकाश पत्तियों पर पड़ा, क्लोरोफिल तो इसको मिल ही रहा है, रॉ मटेरियल्स इसको अपने एटमॉस्फेयर से मिल रहा है, उसके बाद ये सॉइल से और प्राप्त कर रहा है। ये इसका जो रूट होता है ये नीचे जाके वाटर लेवल को ढूंढ के वाटर को अपने अंदर तक लाता है, और ये वाटर जो होती है, जो एनर्जी प्राप्त होता है इससे जो भी खाना बनाते हैं या जिस विधि से ये पूरे जो है पत्तियों के ऊपरी भाग तक पहुंचता है। ये कार्बन डाइऑक्साइड एब्जॉर्ब करते हैं और ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, शुगर्स रिलीज करते हैं, यानी यहाँ पर प्रोटीन या फिर ये ऊर्जा जो होता है उसको मुक्त करते हैं। आइए देखते हैं इसको थ्योरी सेक्शन के द्वारा। दस फोर दस four Photosynthesis the following four things are required, यानी फोटोसिंथेसिस के लिए यहाँ पर फोर थिंग्स रिक्वायर किया गया है, सबको एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले chlorophyll, it is the pigment present in the leaves. ये जो प्रेजेंट होता है, प्रेजेंट में पाया जाता है पिगमेंट, जो आप देखते होंगे हरे पत्ते जो दिख रहा है, ये क्लोरोफिल के कारण ही, क्योंकि इसमें जो ये हरे पत्ते के कारण ही, क्लोरोफिल पिगमेंट के कारण ही जो ये पत्ते हरे दिखाई देते हैं। दूसरा है sunlight, it is observed by the chlorophyll present in the leaves, यानी ये जो होता है सनलाइट, ये ऑब्जर्व करता है क्लोरोफिल को जो इसके लीव्स मतलब पत्तियों में पाया जाता है, और इसका जो भी प्रकाश पड़ता है ये पत्ती पर ही पड़ता है सनलाइट का। उसके बाद पत्तियां इनसे अपना प्रकाश लेके पूरे अपने रूट तक जाते हैं, और उसके बाद यहाँ से अपने तरह से यहाँ पर भोजन, रूट से अपना भोजन बनाते हैं, और यहाँ से लीव्स तक, पत्तियों तक, यानी इसके शीर्ष ऊपरी भागों तक पहुँचता है। और ये जो पहुँचाने का काम करता है ये पत्तियों के द्वारा होता है। और ये जो रॉ मटेरियल्स होते हैं ये से सॉइल, एटमॉस्फेयर और भी जो वाटर होते हैं सनलाइट के द्वारा ये अपना भोजन खुद बनाते हैं। चलिए तीसरा देखते हैं carbon dioxide. It is absorb from the atmosphere by the leaves through small pores present on the lower surface of the levels and these pores are called stomata. यानी आप देखते होंगे सबसे पहली बात तो कार्बन डाइऑक्साइड ये एटमॉस्फेयर से प्राप्त करते हैं, यानी हम लोग जो कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, एनिमल्स वगैरह जितने भी हैं छोड़ते हैं एटमॉस्फेयर में जाके, मतलब वो उससे वो अपना एब्जॉर्ब करते हैं। दूसरी बात यह है कि इसमें देखते होंगे कि एक छोटा सा पत्तों के बीच में छिद्र टाइप में पाया जाता है, बहुत सारा छिद्र पाया जाता है, उसी को हम लोग कहते हैं एटमॉस ये स्टोमाटा। स्टोमाटा जो होता है पत्तियों में एक देखते होंगे पत्ती में बहुत सारा छिद्र रहता है, उसी में पाया जाता है। वहाँ से ये कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है, उसके बाद अपना ये मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर लेता है और ये ये जो है ऑक्सीजन को रिलीज करता है। देख रहे होंगे यहाँ फिगर, यहाँ से ऑक्सीजन रिलीज हो रहा है, शुगर रिलीज हो रहा है और कार्बन डाइऑक्साइड को सनलाइट को एब्जॉर्ब कर रहा है।
और फोर्थ है जो water, it is taken up from the soil by the roots and transported to the leaves through pipe like structures called vessels. यानी ये एक पाइप के थ्रू, यानी वेसल्स जो जिसको कह रहे हैं कि उसके थ्रू ये रूट जो होता है सॉइल यानी ज़मीन के नीचे, मिट्टी के नीचे वाटर लेवल को ढूंढता है और वहाँ से अपना वाटर प्राप्त करता है। They are present throughout the plant body, और इसके बाद ये पूरे प्लांट तक यानी जितने प्लांट बॉडी तक होते हैं वहाँ तक ये पहुँचाते हैं। The chlorophyll containing cells of leaves in the presence of sunlight. Chlorophyll जो होते हैं जो कि इसके जो पूरे पार्ट तक पहुंचता है, ये सनलाइट, सबसे पहली बात सनलाइट के थ्रू जो पहुंचता है इसके पूरे बॉडी तक ये, और इसमें जो क्लोरोफिल पाया जाता है ये लीव्स में, पत्तियों में पाया जाता है। और उसके बाद कर रहा है use carbon dioxide and water to prepare food, यानी इतना चीज़ के बाद यानी ये यूज कार्बन डाइऑक्साइड का करता है, उसके बाद वाटर प्रिपेयर, इतना सारा चीज़ मिला के ये अपना भोजन तैयार करता है। The food prepared is in the form of carbohydrates, यानी ये जो है उसी के बाद ये जो बोल रहा है food प्रिपेयर्ड, ये अपना जो भोजन तैयार करता है फ्रॉम the carbohydrates, यानी शुगर जिस तरह से इसको भी मिलता है अपना कार्बोहाइड्रेट्स भोजन जो बनता है, ये अपना भोजन तैयार करता है। उसके बाद कह रहा है कि the food prepared is in the form of carbohydrate sugar, these sugars ultimately get converted into starch. और ये जो किसमें कन्वर्ट होता है तो स्टार्च में कन्वर्ट होता है, ये दूसरा कार्बोहाइड्रेट होता है, another carbohydrate. In the brief photosynthesis can be represented by the following equation. आइए अब हम आपको थोड़ा ब्रीफ में समझाते हैं कि फोटोसिंथेसिस किस तरह से इक्वेशन के द्वारा इसको रिप्रेजेंट करता है। तो आइए इसका इक्वेशन देखते हैं। सिक्स सी ओ टू, ये जो सिक्स जो है ये सिक्स सी ओ टू मतलब सिक्स कार्बन डाइऑक्साइड है, ये कार्बन डाइऑक्साइड फ्रॉम एटमॉस्फेयर, ये एटमॉस्फेयर से प्राप्त करता है कार्बन डाइऑक्साइड जो हम लोग छोड़ते हैं और ऑक्सीजन लेते हैं, क्योंकि हम लोग तो पेड़ पौधा से ऑक्सीजन ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड जो छोड़ते हैं तो ये एटमॉस्फेयर से, ये हमारे नाक से नहीं, मतलब ये बाहर से जब निकलते हैं तो एटमॉस्फेयर में जाते हैं और एटमॉस्फेयर से ये प्लांट कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं। तो six carbon dioxide plus six H two O, H two O मतलब जल यानी वाटर फ्रॉम सॉइल, ये जल जो है सॉइल से के भीतर से यानी अंदर से लेते हैं।
और सनलाइट जो मिलता है, सनलाइट का जो इफेक्ट पड़ता है पौधे पर, तो वो क्लोरोफिल वर्णक के कारण जो होता है वो पौधे हरे दिखते हैं, पत्तियाँ हरे दिखते हैं। इन द लीव्स, ये कहाँ पाया जाता है? लीव्स में पाया जाता है। और ये सब मिला के ये सब जो आगे अपना ये ट्रांसफ़र करता है, तब जाके ये ग्लूकोज बनता है, यानी कार्बोहाइड्रेट्स फूड, ये तब जाके अपना कार्बोहाइड्रेट्स भोजन बनाते हैं। तो ये ग्लूकोज का formula है six C H twelve O six, ये formula of glucose है, ध्यान रखेंगे। उसके बाद सिक्स ओ टू यानी सिक्स ऑक्सीजन, ये सब मिल के यहाँ से लेके यहाँ तक का जो विधि है, इस प्रोसेस के द्वारा यहाँ पर भोजन तैयार हुआ और यहाँ से ऑक्सीजन रिलीज किया। और इस विधि से सबसे पहले देखते हैं यहाँ से जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन के द्वारा ये क्या कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर लिया, फिर ये वाटर को अपने अंदर लिया, उसके बाद सनलाइट इस पर पड़ा, क्लोरोफिल है, क्लोरोफिल है ही है, लिप्स पर जो पड़ी पत्तियाँ हरे हैं उनके द्वारा ये पत्तियाँ हरे हैं, सनलाइट तो पड़ ही रहा है। उसके बाद ये भोजन बनाते हैं, उसके बाद ये भोजन बनाने के बाद कार्बोहाइड्रेट्स यानी ग्लूकोज का निर्माण करते हैं, उसके बाद हाँ, उसके बाद ये ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं। तो ये इतना सारा जो देख रहे हैं ये आपका सब formula है Photosynthesis का। इसमें से ये ग्लूकोज का है आ, और ये ऑक्सीजन जो है ये ओ टू ऑक्सीजन है, सिक्स ओ टू ये जल है और six O six O two ये कार्बन डाइऑक्साइड है और एच टू ओ जल है। तो इतना सारा जो ये इक्वेशन था ये Photosynthesis था। चलिए अब आते हैं, from the above equation you can see that there is an interesting by product of photosynthesis oxygen. यानी आप जो देखे होंगे इसके ऊपर का जो आप देखे होंगे ये इक्वेशन, इससे आप देखे होंगे कि किस तरह से एक इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट Photosynthesis के द्वारा समझाया गया कि ऑक्सीजन कैसे किस विधि तक जाके निकलता है। इतना सारा चीज़ होने के बाद लास्ट में ऑक्सीजन रिलीज होता है। This gas is essential for the survival of all living organism. ये जितने देखिए आप ये ऑक्सीजन की बात कर रहे हैं, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इसी के द्वारा सब जो जितने भी ऑर्गेनिज्म हैं वो जीव जंतु सब जिंदा है, तो सर्वाइवल इसी पर करते हैं। तो ये गैस है ऑक्सीजन, याद रखेंगे। अगर कोई पूछ दे कि आप कौन सा गैस यूज करते हैं, लेते हैं अपने अंदर, तो याद रखेंगे ऑक्सीजन। आइए role of leaves in photosynthesis. अब पत्तियों में Photosynthesis का विधि को समझेंगे, इसका रोल क्या है। तो photosynthesis, synthesis of food takes place in the leaves. ये जो होता है इसमें इस ये जो पाया जाता है, सबसे पहले Photosynthesis जो होता है वो भोजन बनाने के जो सबसे पहले सनलाइट का जो होता है वो लीव्स में पड़ता है।
यानी सनलाइट जो पड़ता है पत्तियों, क्योंकि पत्ती तो सबसे ऊपरी इनका बाहरी भाग है, तो सबसे पहले पत्तियां पड़ा। In other words, words it is the site of photosynthesis. All the four things CO2 यानी कार्बन डाइऑक्साइड, H2O यानी जल, sunlight and chlorophyll required for the processes must reach the leaves. इतने सारा चीज़ जो होता है ये पत्तियों, सबसे पहले पत्तियों के साथ सनलाइट जो क्लोरोफिल पर हुआ, सनलाइट पड़ा, फिर क्लोरोफिल उसमें पाया जाता है जिससे हरे दिखते हैं, और कार्बन डाइऑक्साइड को ये आ, मतलब अब्जॉर्ब करते हैं, और ये एच टू ओ जो जल बना के पत्तियों तक शीर्ष भाग तक पहुंचाते हैं। ये सब जो होता है क्रिया, ये विधि वो पत्तियों तक होता है, पत्तियों में भी होता है। Require for the process must reach the leaves. ये सब जितने भी होते हैं ये पत्तियों के द्वारा ही होता है, पत्तियां ही होती है, लिप्स जो होते हैं, लिप्स यानी पत्ती ही होते हैं जो कि वो जितने भी food होते हैं, जितने भी पानी होते हैं, वाटर, ये ऊपरी भाग तक, पौधे के ऊपरी भाग तक पहुंचाते हैं। Leaves possess the following two features which make it possible. अब देखिए लीव्स का दो जो प्रोसेस है उसको देखते हैं ये किस तरह से पॉसिबल है। Leaves contain the green pigment chlorophyll in their cells, यानी इसका जो आ, भी कोशिका जो है पत्तियों में भी होता है, तो सबसे छोटी जो आ, मतलब इसमें ये कहा जा रहा है इसमें ग्रीन पिगमेंट यानी जो क्लोरोफिल होता है वो उसके पत्तियों तक होता है, पत्तियों, पत्ती में होता है। This helps leaves to capture the sun's energy, और इसमें इतना क्षमता होता है, ये मदद करता है ये सनलाइट को कैप्चर करने का, क्योंकि अगर क्लोरोफिल है तभी वो सनलाइट को कैप्चर कर पा रहा है, एनर्जी प्राप्त कर रहा है और उसको कन्वर्ट करता है अपने अंदर, फिर उसको जाके ये भोजन तैयार करता है। Which is use to prepare food from carbon dioxide and water. फिर जाके ये कार्बन डाइऑक्साइड जो एटमॉस्फेयर से प्राप्त करता है, उसके बाद ये वाटर सॉइल से, सॉइल के नीचे से लेता है, इसका रूट तो ढूंढ ही लेता है, ढूंढने के बाद ये फिर खाना बनाना स्टार्ट करता है और इसको आ, खुद अपने आप पे डिपेंडेंट होता है खाना बनाने में। दूसरा तो है, there are small of tiny pores called stomata on the surface of the leaves, यानी सब इसके लीव्स के पत्तियों के जो ऊपर में थोड़ा थोड़ा छिद्र देखते होंगे, स्मॉल टीनी, वो जो है स्टोमाटा कहलाता है और ये उसका सरफेस यानी ऊपर का भाग होता है। Through the stomata carbon dioxide from the atmosphere enters the leaves, यानी ये जो है अब ये जो स्टोमाटा कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर से अपने अंदर इंटर करता है और ये पत्तियां में जाता है। Oxygen a by product a photosynthesis and water transpiration transparence also go out the leaves through these stomata. और जो भी ऑक्सीजन इससे रिलीज होता है और फोटोसिंथेसिस का जो प्रक्रिया होता है वो और पत्तियों के ऊपरी भाग तक जो जल पहुंचता है वो सब स्टोमाटा के द्वारा ही होता है। स्टोमाटा से ही ऑक्सीजन भी रिलीज होता है। चलिए, उम्मीद है कि आप लोग इस चीज़ को समझ गए होंगे। चलिए वेट फॉर नेक्स्ट पार्ट, यानी इसका लास्ट पार्ट जो थर्ड पार्ट लाने वाले हैं उसमें हेट्रोट्रॉफिक्स न्यूट्रिशन इन प्लांट उसको समझेंगे। हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन इन प्लांट्स इस टॉपिक को कवर करेंगे और ये आपका लास्ट टॉपिक है। और साइंस का सेगमेंट थोड़ा लंबा था इसलिए ये तीन पार्ट में जाएगा। फर्स्ट चैप्टर था, उम्मीद है ये आपको पसंद आया होगा। टुडेज वर्क फॉर यू, ये आपके लिए वर्क है। ये आंसर ब्रीफली यानी शॉर्टकट में इसको जवाब देना है। पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन आपके लिए है। आप इसको अच्छे से बनाएं और अच्छे से इसको होमवर्क के रूप में रखें। और इस चीज़ को अगर कोई भी प्रॉब्लम है तो दोबारा वीडियो देखें और समझने की कोशिश करें। और ये हमें उम्मीद है कि ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। Thank you, thank you all of you.